एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning के 5:30 का टाइम था, जैसे कि मैं 5:30 पे ही उठ जाती हूँ, बेटू को स्कूल जाना होता है तो, क्योंकि सब्जी वगैरह बनानी होती है ना, तो फिर उतना टाइम मुझे लग जाता है। तो यहाँ पे मैंने आलू जो थे वो बॉयल होने के लिए रख दिए थे और यहाँ पे आ गई थी मैं एक ग्लास अपना ठंडा ठंडा पानी पीने के लिए। वही जो जग था ना मेरा मिट्टी का, उसी का पानी जो होता है वो थोड़ा ठंडा ठंडा सा हो जाता है, मतलब जो रूम टेम्परेचर होता है उससे तो बेटर ही हो जाता है, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है ना, तो आरओ का पानी जो होता है ना वो डायरेक्ट बहुत ज़्यादा गर्म लगता है। तो इस तरह से बैठ करके मैं पीती हूँ, थोड़ा सिप सिप करके आराम से पानी को, बहुत ही छोटे छोटे सिप ले करके मैं मॉर्निंग का पानी पीती हूँ। तो आराम से मेरे वहाँ पे जो आलू रखे थे मैंने वो बॉयल हो रहे थे, तो साथ में फिर मैं आ गई थी पानी वानी पी करके प्रिपरेशन करने के लिए जो बेटू को टिफ़िन में मुझे देना था। तो थोड़ा सा बेसन मैंने ले लिया था और बेसन को अच्छे से मैंने यहाँ पे फेंट लिया था, इसके अंदर कोई भी लम्स वगैरह नहीं रहने चाहिए। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके मैंने इसका बेसन का घोल बना लिया था। एक्चुअली बेटू के यूटी वगैरह चल रहे थे तो उसका आज लास्ट डे था स्कूल में, तो बच्चों को बोला गया था कि वो अपना फेवरेट फूड लेकर के आएंगे, मतलब एक थोड़ा पार्टी टाइप का था, सब बच्चों को अपना जंक फूड या जो भी उनका फेवरेट फूड है ना वो लेकर के आना था। कुछ भी आप ले जा सकते हो, उसमें ऑप्शंस आए हुए थे बर्गर, पिज़्ज़ा, ब्रेड, सैंडविच या कुछ भी आप ले जा सकते थे। बेटू ने मेरे को बोला था ब्रेड पकौड़ा उसको ले जाना है, तो उसी के लिए फिर रात को ही मैं प्रिपरेशन करके आई थी। रात को ही ब्रेड वगैरह लेकर के आ गई थी, आलू वगैरह लेकर के आई थी। तो अभी मैं ब्रेड पकौड़ा बनाने की प्रिपरेशन करी थी, तो थोड़ा सा पहले मैंने बेसन लिया था, उसको अच्छे से फेंट लिया था, उसके अंदर मैंने थोड़ा सॉल्ट और थोड़ी सी हल्दी ऐड कर दी थी। दूसरी साइड मेरे आलू जो थे वो भी बॉयल हो गए थे और फिर साथ साथ मेरे को जो आलू को थोड़ा उसका मसाला वगैरह स्टफिंग वगैरह रेडी करनी होती है ना, तो उसी की मैं प्रिपरेशन कर रही थी। तो एक पैन ले लिया था मैंने, पैन में थोड़ा सा ऑयल डाला था, बिल्कुल थोड़ा सा भी मैं दिखाती हूँ, इतू सा डाला था मैंने। उसके अंदर फिर मैंने थोड़ा जीरा और हींग डाल दी थी और उसी के अंदर फिर मैंने जो थोड़ी सी मिर्ची और थोड़ी सी मैंने उसके अंदर जिंजर बारीक कट करी हुई थी, ये देखिए इतू सी थी थोड़ी सी, क्योंकि मेरे को एक ही ब्रेड पकौड़ा बनाना था। हमें अपने लिए तो नॉर्मल मेरे को सब्जी वगैरह ही बनानी थी, तो एक ब्रेड पकौड़े के लिए मैं ये सब बना रही थी जो बेटू को स्कूल में लेकर के जाना था, तो उसी के अकॉर्डिंग मैंने प्रिपरेशन करी थी। बहुत ही लेस ऑयल लिया था, उसके अंदर मैंने हींग और जीरा डाला और उसके बाद मिर्ची और जो जिंजर मैंने बहुत बारीक चॉप करी हुई थी वो डाली थी। और उसके बाद फिर मैंने जो आलू बॉईल करा था ना, एक आलू लिया था मैंने, तो वो मैंने ऐसे थोड़ा सा तोड़ करके डाल दिया था, फोड़ करके डाल दिया था। और उसको अच्छे से थोड़ा सा मैंने मतलब उसी के अंदर जो मसाला वगैरह था उसके अंदर ऐसे रख मिक्स करा और उसके अंदर फिर मैंने थोड़े से वो ड्राई मसाले वगैरह होते हैं ना वो डाल दिए थे। थोड़ा सा इसके अंदर मैंने सूखा वो धनिया डाला था, चाट मसाला डाला था, सॉल्ट डाला था और हींग डाली थी। तो बस यही दो चार चीज़ें डाली थी और थोड़ी सी ऊपर से मैंने कस्तूरी मेथी डाल दी थी। तो मेरी जो स्टफिंग थी वो बन करके रेडी हो गई थी। उसके बाद आ गई थी मैं बेटू को उठाने के लिए। थोड़ा सा इसको उठाने में मेरे को पाँच दस मिनट लग जाते हैं। मैंने कहा तब तक जो स्टफिंग है ना वो भी मेरी जो है वो ठंडी हो जाएगी, क्योंकि गरम गरम ब्रेड में नहीं लगानी थी, थोड़ी सी नॉर्मल टेम्परेचर हो जाए तभी मेरे को बनाना था। और अभी काफ़ी टाइम भी था तो आराम से मैं अब उसको छोड़ करके आ गई थी। तब तक मैंने कहा बेटू को उठा देती हूँ ताकि वो मॉर्निंग के टाइम ना थोड़ा बच्चों की स्पीड बहुत स्लो होती है, ये इसको उठा करके जाती हूँ ये दोबारा आकर के सो जाती है। अभी देखना ये इसको बैठे बैठे ही नींद आ रही है, झूम रही है बैठे बैठे। इसको मैं टूथपेस्ट वगैरह ब्रश पे लगा करके दे देती हूँ, वरना ये ना पूरी उसकी नोज़ल वगैरह जो है वो थोड़ी मैसी सी कर देती है। तो ये छोटा मोटा जो काम होता है वो मेरे को बेटू को हेल्प करनी होती है उसमें। और ये देखो यहाँ पे मैं थोड़ा सा भी इधर उधर होती हूँ ना <laughs> तो उसको सोने का मन करता है। सुबह बच्चों के लिए उठना ना बहुत टफ हो जाता है क्योंकि रात का रूटीन लेट हो जाता है। ये तो सो जाती है बट स्टिल बच्चों के हिसाब से उनके ऊपर भी ना आजकल बहुत ज़्यादा वर्कलोड है। पढ़ाई को ले लो, फिर स्कूल से आना जाना, मतलब ट्रैवलिंग में ही इतना टाइम लग जाता है, उसको आते आते शाम हो जाती है। फिर शाम में उसको अपना वर्क भी कंप्लीट करना है और थोड़ा नींद भी पूरी करनी है और बहुत सारा स्टफ़ हो जाता है और खेलना कूदना भी उसी में ही होता है। तो बेटू को फिर मैं वॉशरूम में छोड़ करके आ गई थी दोबारा अपने काम पे लगने के लिए। <clears throat> अब मेरे को प्रिपरेशन करनी थी ब्रेड पकौड़ा बनाने के लिए। जो भी स्टफिंग मैं यहाँ पे रेडी करके गई थी उसको मैंने ब्रेड के अंदर अच्छे से स्प्रेड कर लिया था और बहुत ही थोड़ी सी क्वांटिटी में मैंने बेसन को घोला था। और पहले मैं घोल करके इसलिए रख के गई थी क्योंकि बेसन वगैरह ना फूलता है, तो जितना फूलना होगा वो फूल जाएगा। और इसके अंदर मैं फिल करके डायरेक्ट ही इसको फ्राई करने वाली थी। सुबह सुबह का टाइम होता है ना, दिमाग एकदम काम नहीं करता है। तो बाद में मुझे याद आया अरे ब्रेड पकौड़ा बनाना है, डायरेक्ट ब्रेड ही मैं फ्राई करने वाली थी। तो फिर उसके ऊपर मैंने बेसन की कोटिंग करी। और मेरी जहाँ हम पहले रहते थे ना वहाँ पे मेरी कज़न वगैरह भी आती थी, मैंने काफ़ी बार vlog में भी दिखाया है। तो वहाँ के ब्रेड पकौड़े ना सबको बहुत पसंद आते थे, मुझे भी बहुत पसंद आते थे। तो वहाँ की जो लेयरिंग होती थी ना आलू की स्टफिंग वगैरह वो बहुत पतली पतली सी होती थी और ऊपर से जो बेसन अप्लाई करा होता है ना बेसन की लेयर वो बहुत ही ना के जैसी होती थी। तो बेटू को वही पसंद आता था। नॉर्मली मैंने देखा है कि जो ब्रेड पकौड़े के ऊपर की बेसन की कोटिंग होती है ना वो बहुत ज़्यादा मोटी मोटी सी होती है, जो कि खाने में ना उतनी ज़्यादा अच्छी लगती नहीं है जब से हमने वो वाला ब्रेड खाया है। तो बेटू को इसी टाइप का ब्रेड चाहिए था कि ऊपर से जो बेसन की कोटिंग होती है ना वो बिल्कुल ना के जैसी हो, उसके जो ब्रेड्स होते हैं ना वो दिख रहे हो थोड़े से, मतलब इतनी ज़्यादा लाइट उसकी कोटिंग हो। तो इसीलिए मैंने जो बेसन की कोटिंग करी थी ना वो बहुत ही ज़्यादा लाइट करी थी। और फिर उसके बाद मैंने जो ब्रेड पकौड़ा था वो फ्राई कर लिया था।
और बस यहाँ पे ब्रेड पकौड़ा जो था वो बन के रेडी हो गया था। फिर साथ में थोड़ी सी केचप भी मैंने डाल दी थी। जो बेटू का वो वाला टिफ़िन है, ये आने नहीं वाला था, तो जो बेटू का पहले एक और टिफ़िन पड़ा हुआ था एक्स्ट्राज में, वो प्लास्टिक का था, तो अभी मैं वो वाला यूज़ नहीं करती हूँ, तो उसी में डाल करके दे रही थी। तो केचप मैंने उसके बॉक्स में पैक करी तो पता चला उसकी जो आ, मतलब एक रबड़ लगी हुई होती है ना लीक प्रूफ करने के लिए उसको, ताकि लीकेज वगैरह ना हो, तो वो उसमें थी ही नहीं। फिर मैंने कहा ये तो लीक कर जाएगी और फिर उसके आ, मतलब चीज़ें भी आसपास बैग ख़राब हो सकता है, या फिर अगर नोटबुक्स वगैरह बच्चे आसपास रख देते हैं, बच्चे उतने चीज़ों को ध्यान नहीं देते हैं ना, तो मैंने कहा वो तो पूरा मेस क्रिएट हो जाएगा फिर। तो फिर मैंने दोबारा से जो न्यू वाला इसका टिफ़िन है ना, उसके अंदर एक छोटी सी स्टील की बोल दी हुई है सब्ज़ी वगैरह डालने के लिए, तो मैंने केचप जो थी उसमें ट्रांसफ़र कर दी थी और जो ये पेपर रैप होता है इसके अंदर मैंने ब्रेड पकौड़ा पैक कर दिया था। जब बिल्कुल ठंडा हो गया था ना तब मैंने जा कर के पैक करा था। अगर आप गरम गरम पैक कर दोगे ना तो ये बिल्कुल सॉगी हो जाएगा और खाने में बिल्कुल ही बेकार हो जाएगा। एक बार मैंने पहले ना ऐसा किया था, मतलब एक्सपीरियंस से ही लाइफ में हम हर कुछ सीखते हैं। एक बार मैंने बेटू को फ्राइज़ दिए थे और मैंने गरम गरम पैक कर दिए थे। मेरे को था कि थोड़ा गरम गरम खाएगी ना तो कुछ देर तक एटलीस्ट वहाँ गरम रहेगा, तो गरम गरम के चक्कर में जब वो स्टीम से ना सॉगी हो जाती हैं चीज़ें, तो फिर अभी तब से मुझे पता चला कि गरम गरम चीज़ को पैक करने से ना चीज़ें सॉगी हो जाती हैं। तो अभी ब्रेड पकौड़ा जब मैंने पैक करा, जब वो बिल्कुल ठंडा हो चुका था तब जा कर के मैंने पैक करा। वो वैसे भी जब तक बच्चे खाते हैं वो ठंडा ही हो चुका होता है, तो फिर ठंडा करके ही मैंने उसको पैक करा था ताकि जो टेस्ट है वो वैसा ही रहे, एकदम पित पिता सॉगी सा ना हो जाए। उसके बाद फिर टिफ़िन बेटू का मैंने पैक कर दिया था और बेटू को भी यहाँ पे मैंने रेडी वेडी कर दिया था। उसके हेयर हेयर वगैरह मैंने कॉम कर दिए थे, क्लिप व्लिप लगा दिए थे। बेटू रेडी हो गई थी, टाइम से पहले ही हो जाती है थोड़ा सा। सात बजे तक मैं बेटू को रेडी कर देती हूँ। उसके बाद सवा सात इसका आने का टाइम है बस का, तो थोड़ा सा कई बार ऊपर नीचे हो जाता है, कई बार सात बज जाते हैं, कई बार सात पाँच भी हो जाते हैं। तो सात बजे सात पाँच तक बेटू बिल्कुल टिप टॉप रेडी हो जाती है। उसके बाद फिर मैंने अपने लिए, हमारे लिए प्यूरी बनाई सब्ज़ी की, क्योंकि हम तो ब्रेड पकौड़ा नहीं खा सकते सुबह सुबह, तो मेरे को सब्ज़ी भी बनानी थी। जो आलू थे वो मैंने एक्स्ट्रा बॉईल करे हुए थे, तो जो बचे हुए आलू थे उसके मैंने प्यूरी बाद में प्यूरी बनाई और सब्ज़ी के लिए टमाटर और प्याज वगैरह की। प्याज मैंने शायद बहुत ही छोटा सा डाला था और बाकी टमाटो वगैरह की प्यूरी बनाई थी। जो वो भंडारे वाले आलू होते हैं ना उस टाइप की मैं सब्ज़ी बना रही थी, क्योंकि आलू जो थे वो बॉयल ही थे। तो फिर मैंने कहा कि मैं भी आज हमारे लिए आलू की सब्ज़ी बना लेती हूँ, अगर मनीष को पूरी खाने का मन होगा तो वो पूरी खा लेंगे, बट गर्मी में बिल्कुल भी पूरी देखने का भी मन नहीं कर रहा था, इसीलिए मैंने हमारे लिए भी ब्रेड पकौड़ा नहीं बनाया। बच्चे होते हैं ना वो चार चीज़ों को देखते हैं अपने आसपास, अपने फ्रेंड्स वगैरह को, तो उनका मन कर जाता है। और ये भी बहुत ज़्यादा फ्राइड फूड हमारे घर पे बनता नहीं है, ना ही बेटू टिफ़िन में कभी लेकर के जाती है ऐसे जंक फूड वगैरह, और ना ही उसको कैंटीन वगैरह से मैं खाने देती हूँ। मैं उसको प्रेफर करती हूँ कि घर का टिफ़िन बना करके दूँ, और ब्रेड्स वगैरह वाली चीज़ें भी मैं उसको ज़्यादा देती नहीं हूँ। उनकी क्लास में थी पार्टी तो मैंने बना करके दे दिया था। फिर उसके बाद मनीष आ गए थे, मैंने टी बनाई और अपने लिए फ्रूट भी मैंने कट कर दिए थे। चीकू था, मैंगो था, बनाना था और मेरा फेवरेट वाटरमेलन था।
तो हेल्दी वर्सेस अनहेल्दी चल रहा था, वो अपनी अनहेल्दी सी टी पी रहे थे और मैं अपना बहुत ही ज़्यादा हेल्दी सा फ्रूट खा रही थी। <laughs> तो मनीष को मैंने बोला कि ये खाया करो, ये क्या सुबह से सड़ी सी चाय पीने के लिए बैठ जाते हो, मतलब उठते ही यार पेट को जला लेना गर्मी में। तो मैं उनको बोलती हूँ कि आप भी फ्रूट्स खा लिया करो, वो अच्छा रहता है। सुबह सुबह एकदम, एक तो गर्मी इतनी ज़्यादा, ऊपर से गरम गरम टी देख करके जब मैं टी बनाती हूँ ना, एकदम मुझे ही गर्मी चढ़ जाती है कि यार इसको पीने से कितनी बॉडी में हीट सी आ जाती होगी। तो उसके बाद फिर यहाँ पे हम अपना थोड़ा सा टाइम एंजॉय कर रहे थे अपना। उसके बाद फिर यहाँ पे दोबारा मनीष चले गए थे ऑफिस और मेरे दोबारा काम स्टार्ट हो गए थे। किचन का काम जो था वो मेरा डन हो गया था सारा, अब मेरे घर के काम स्टार्ट हो गए थे। और रात को ही मैंने पूरा क्लीन करा था, इसको आइस वाले जो सेक्शन होता है उसको मैंने मेल्ट करा था ना, पानी पानी सा निकले जा रहा था। रात को भी मैं पूरे लिविंग रूम में पोछा वगैरह लगा करके सोई थी क्योंकि पानी आ गया था। और सुबह भी पीछे की जो प्लेट वो होती है ना, क्या बोलते हैं, बास्केट सी, वो भरी हुई थी, तो वो अभी ओवरफ्लो करके फिर कीचड़ होने वाला था। तो मैंने कहा इसको निकाल देती हूँ, तो मैंने प्लग को ऑफ़ कर दिया था। प्लग निकला नहीं था, उसको मैं बहुत देर तक खींचती रही बट निकला ही नहीं। तो मैंने स्विच को ऑफ़ करा और ऐसे क्लॉथ से ना, अगर मैं उसकी पूरी की पूरी वो पीछे से निकाल लेती हूँ ना तो वो हैंग करने में इतनी दिक्कत हो जाती है, फिर वो जो पानी का फ़्लो होता है ना वो इधर उधर गिरने लगता है, तो मैं उसको निकालती नहीं हूँ। थोड़ा सा ऐसे कपड़ा वगैरह लेकर के उससे स्क्वीज़ कर करके सारा जितना निकल पाता है ना उतना निकाल लेती हूँ। और फिर उसके बाद आ गई थी मैं अपने क्लॉथ्स वगैरह फ़ोल्ड करने के लिए, क्योंकि क्लीनिंग का काम स्टार्ट करने से पहले ये बहुत ज़रूरी काम होता है। आप अपनी फैली हुई चीज़ों को उनके प्लेस पे रख दो। आप फ्लोर की क्लीनिंग कितनी भी ज़्यादा कर लो, जैसे कि आप घर पे मेड भी लगाते हो, मेड आपको आपका फ्लोर क्लीन करके जाएगी, झाड़ू लगा के जाएगी, पोछा लगाएगी, लेकिन अगर आप खुद घर क्लीन नहीं करोगे ना तब तक घर बिल्कुल भी क्लीन नहीं लगेगा। घर जो मैसी दिखता है वो झाड़ू और पोछे से नहीं दिखता। अगर नहीं भी लगा होगा ना झाड़ू झाड़ू से भी बहुत अच्छे से काम चल जाता है, बट चीज़ें अगर ऑर्गेनाइज नहीं होंगी ना, कोई बिस्तर कहाँ फैला होगा, कोई सामान कहीं का कहीं गिरा हुआ होगा, अपने अपने प्लेस से सब इधर उधर भटके हुए होंगे, तो वो बिल्कुल घर जो होता है वो मैसी अनऑर्गेनाइज सा लगता है। तो सबसे पहले होता है कि जो बेड पे, सोफ़े पे या कहीं पे भी आप जो क्लॉथ्स वगैरह होते होंगे जो ड्राई हो जाते हैं वो रखते ही होगे, तो सबसे पहले उनको फ़ोल्ड करके उनकी अलमीरा में रख देना चाहिए, क्योंकि क्लॉथ्स का एक डेडिकेटेड प्लेस होता है हमारी अलमीराज़ में। अगर उन अलमीराज़ खाली होती जाएंगी और हमारे जो बाहर के एरियाज़ हमारे किसी और काम के लिए वो अगर भरे रहेंगे तो फिर घर जो है वो फैला हुआ ही दिखेगा। अभी मेरा फ्लोर कितना भी क्लीन हो, एट ए टाइम कोई भी आएगा, सोफ़े पे इस तरह से बिखरा हुआ सामान पड़ा होगा तो मेरा घर क्लीन कभी भी नहीं लगेगा, वो मैसी ही दिखेगा। ये क्लीनिंग का काम जब भी मैं स्टार्ट करती हूँ तो मैं स्टार्ट करती हूँ ऑर्गेनाइजेशन से, कि क्योंकि घर है, घर जितना हम ऑर्गेनाइज़ करते हैं उतना फैलता भी है, क्योंकि हम डेली उसको यूज़ करें, किसी भी चीज़ को हम डेली यूज़ करते हैं तो वो इधर उधर होती है एकदम। कई बार हमारे पास टाइम नहीं होता ना, सुबह सुबह का टाइम होता है, हम ऐसा नहीं कि बहुत प्यार से चीज़ों को उठाएंगे और एज it is उतने ही प्यार से उसको रख देंगे। हम रफली उठाते हैं चीज़ों को, यूज़ करते हैं और ऐसे ही रख देते हैं, मतलब ऐसे सजा बजा के नहीं रखते चीज़ों को। तो फिर वो बाद में जो होता है चीज़ों को हमको सेट वेट करके अरेंज करके रखना होता है। तो सारे क्लॉथ्स को मैंने फ़ोल्ड कर लिया था, उनको उनकी अलमीरा में जो उनका प्लेस है वहाँ पे सब जगह डाल दिया था। और जितनी भी बिखरी हुई चीज़ें होती हैं ना उनको उनके प्लेस पे डाल दोगे ना तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट जो है आपका घर जो है वो बिल्कुल मैनेजेबल सा और ऑर्गेनाइज सा लगेगा। उसके बाद फिर मैं जो भी चीज़ें होती हैं क्लीनिंग की वो स्टार्ट करती हूँ, सारी चीज़ों को उनके प्लेस पे पहुँचा देती हूँ। उसके बाद फिर मैं बेडशीट वगैरह झाड़ती हूँ दोनों रूम्स की। अगर उधर वाली क्लीन होती है तो मैं ब्रश से क्लीन कर देती हूँ, अगर झाड़ने की नीड होती है, मतलब डिपेंड करता है कि क्या कंडीशन है, तो उसके अकॉर्डिंग फिर मैं अपने क्लीनिंग के काम पे लग जाती हूँ। जैसे थोड़ा सा यहाँ पे सामान वगैरह फैला हुआ था, सामान नहीं फैला हुआ था, बस वो कुशन्स वगैरह इधर उधर गिरे हुए थे। अभी देखना कितना डिफरेंस आएगा कि अभी ये जो कुशन्स वगैरह थे वो बिखरे हुए लग रहे थे, तो घर का जो लुक था, मतलब बेड का जो लुक था वो कैसा लग रहा था। अभी मैं बेडशीट झाड़ करके, बेडशीट नहीं भी मैं झाड़ती बट मेरे को आज लग रहा था कि मैं झाड़ दूँ, क्योंकि कुछ दिन हो गए थे, दो से तीन दिन जस्ट ऐसे मैं ब्रश से क्लीन कर रही थी, झाड़ा नहीं था। और आज मेरे को उसकी बैक साइड और फ्रंट साइड को भी अच्छे से क्लीन करना था, क्योंकि इसके ऊपर ना हल्के हल्के फिर वो जाले जाले से स्पाइडर से बनने लगते हैं और हेयर वगैरह आ जाते हैं, तो वो मेरे को क्लीन करना था, इसीलिए फिर मैंने बेडशीट भी झाड़ी थी। अदरवाइज़ जस्ट मैं इनको सेट करके इनके प्लेस पे रख देती ना, वो भी जो ये बेड का लुक है ना बिल्कुल परफेक्ट हो जाता, बिल्कुल भी बिखरा हुआ ऐसे मैसी सा नहीं लगता। तो मैंने पूरे बेड को अच्छे से ब्रश वगैरह से झाड़ दिया था, जितने भी हेयर वगैरह होते हैं ऊपर गिरे हुए या फिर जो भी स्पाइडर वगैरह लगे हुए होते हैं या लग रहे होते हैं ना फैब्रिक पे, तो वो इस ब्रश से बहुत अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। उसके बाद अगर हल्का फुल्का कुछ भी नीचे गिरा हुआ हो तो इसलिए फिर मैंने बेडशीट को भी अच्छे से झाड़ दिया था। और बेडशीट झाड़ करके बिछाओ या फिर चेंज करने से तो एकदम फ्रेश लुक आता है, और बेडशीट को एक बार झाड़ करके बिछा दो तो खुद को सेटिस्फेक्शन होती है कि हाँ एकदम से क्लीन हो गया। और वैसे भी आज ज़रूरी भी था क्योंकि मैंने पीछे से बैक साइड से उसको अच्छे से क्लीन करा था, कुछ भी अगर ऊपर से गिरा होगा तो फिर वो बेड पे ही गिरा रहेगा। तो फिर मैंने पूरी बेडशीट वगैरह भी अच्छे से झाड़ वाड़ के सेट कर दी थी। बस ये वाला बेड जो था वो बेड नहीं, इनफैक्ट मेरा जो सेकंड वाला बेडरूम था वो बिल्कुल सेट हो गया था। उसके बाद जो ये इसका फुट साइड होता है उसको भी मैंने अच्छे से झाड़ दिया था और चारों तरफ जितना भी फैब्रिक साइड था ना वो सब मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया था। उसके बाद अब बारी आई थी क्योंकि मेरा ऑर्गेनाइजेशन का सारा काम जो था वो ख़त्म हो गया था, सारी चीज़ों को मैंने उनके प्लेस पे रख दिया था। मीन्स जो भी बेड पे गिरी हुई होती है, सोफ़े पे गिरी हुई चीज़ें होती हैं, कॉम वगैरह जो भी इधर उधर चीज़ें गिरी रखी होती हैं वो सब मैंने उनके प्लेस पे रख दी थी। घर में जो भी स्लीपर्स इधर उधर होते हैं वो सब मैंने एक जगह पे रख दिए थे। अब मेरे को करना था क्लीनिंग का काम, अभी ऑर्गेनाइजेशन का चल रहा था।
उसके बाद फिर मैंने झाड़ू लगाई, दोनों रूम को अच्छे से क्लीन कर लिया था, मैट वगैरह को अच्छे से झाड़ दिया था, क्योंकि मैट वगैरह पे हम स्लीपर्स लेकर के चलते हैं तो हल्की फुल्की डस्ट आती है, तो इसको झाड़ना बहुत ज़रूरी होता है। तो पहले मैं थोड़ी सी जो भी ऊपर ऊपर की मतलब डस्ट वगैरह होती है वो यहाँ झाड़ देती हूँ, और कभी कभार पीछे जा कर के बालकनी में नीचे की साइड डाल करके अच्छे से उसको झाड़ देती हूँ, मतलब वॉल के साथ ऐसे खट खट मार के झाड़ते हैं ना, तो सारी अच्छे से झड़ जाती है ये। और इसको मैं वीक में या मतलब वीक में एक आधी बार तो मैं इसको वॉश कर ही देती हूँ, जब भी नीडेड होता है। किसी भी चीज़ का ना कुछ क्लीन करने का कोई पर्टिकुलर ऐसा टाइम नहीं होता कि इसको वीक में ही मुझे क्लीन करना है। कोई भी चीज़ जब भी गंदी दिखती है, जब भी नीडेड लगती है, मैं साथ के साथ उसको क्लीन कर देती हूँ। फिर उसके बाद फिर मैंने सारी डस्टिंग वगैरह निपटा ली थी और उसके बाद फिर बारी आई थी यहाँ पे मॉपिंग की। तो आज मैं इसी फ्लैट मॉप से ही क्लीन करने वाली थी। बीच बीच में मैं दोनों मॉप से क्लीन करती रहती हूँ, मतलब इस तरह से भी करती रहती हूँ। और जो हमारा ट्रेडिशनल स्टाइल होता है वो मेनली मैं अपनी सेटिस्फेक्शन और अपने हेल्थ पर्पज़ से करती हूँ। उस तरह से जैसे हमारे रूटीन लाइफ में हम प्रॉपर एक्सरसाइज वगैरह पे ध्यान नहीं दे पाते हैं, तो वो बेस्ट वे होता है, हमारी फुल बॉडी एक्सरसाइज हो जाती है उससे, क्योंकि हम बार बार उठते हैं बैठते हैं और बार बार मैं तो जो मॉप होता है ना उसको डायरेक्ट वॉशरूम में जा कर के क्लीन करती हूँ, ऐसे बकेट ले करके भी नहीं बैठती, तो मेरी अच्छी खासी ना उस दिन एक्सरसाइज वगैरह हो जाती है। तो वो मेरे को अच्छा भी लगता है कि हाँ बॉडी काफ़ी हल्की हल्की फ़ील होती है। और जब मन करता है वैसे कर लेती हूँ और जब मन करता है मैं इस टाइप से कर लेती हूँ। इस तरह से मेरा मॉपिंग का चलता रहता है, चेंज कर करके मैं लगाती रहती हूँ। वीक में दो बार तो एटलीस्ट मैं ट्राई करती हूँ कि वैसे ही लगाऊँ, मैं उससे ज़्यादा भी हो जाता है बट उससे कम मैं नहीं करती हूँ। दो बार तो मैं कम से कम बैठ के लगाती ही हूँ, तभी जा कर के फ्लोर अच्छे से क्लीन हो पाता है। इन ये कितने भी अच्छे मॉप ले लो आप, स्पिन मॉप ले लो या फ्लैट मॉप ले लो, हाँ ये अच्छा है ये वाला मॉप, बट वो वाला जो है वो ट्रेडिशनल स्टाइल तो बेस्ट ही होता है, उसकी जगह पे कोई कंपैरिजन। और इसी के साथ मेरी क्लीनिंग भी हो गई थी फिनिश, और इस vlog का भी करती हूँ मैं यहीं पे एंड। आई होप आपको ये vlog अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये vlog अच्छा लगे तो इसको like share.